तो हलो गाइज, वेलकम बैक टो मैं चैनल, तो 11 अगस्त को एक मुवी आने वाली है, जिसका नम है Oh My God 2, और गदर 2 के अपॉजिटीर रिलेस होने वाली है, और Oh My God 2 का आज टीजर आया है, और ये Oh My God 1 मुवी जो आय थी, उसका सीक्वल है, लेकिन डारेक्ट सीक्वल नहीं ह उनका सीरपाटी के करेक्टर पर, जो कि इस बार आस्तिक लिए गए है, जो भगवान में मानते हैं, लेकिन जैसे पिछली बार मुवी थी, कांजिलाल जी महता के उपर, जो नास्तिक थे, और फिर वो भगवान के खिलाफ कोर्ड में केस करते हैं, लेकिन इस ट्रेलर में ब लेकिन इसमें कुछ सीन्स दिखाए गए है, जिससे मैं स्टोरी की बताऊं, तो यही समझ में आता है, या तो जो पंके सीरपाटी की फैमली होती ही, काफी गरीब है, और उनके बेटा जो होता है, पढ़ाई में अच्छा करनी पा रहा है, या कोई नोगरे नहीं मिल पा र पारी है, उसमें एक सीन दिखा है कि पंके सीरपाटी का बेटा है, शायद या उनकी कोई फैमली मेंबर है, जो ट्रेन के आगे घड़ाओ के सिसाइड करने वाला होता है, तो इन ही प्रोबलम के कारण पंके सीरपाटी जो होते हैं, वो भगवान को याद करते हैं, कि उनकी help करने की लिए आई, जो अक्षेकुमार जो कि इस बार लोड शिवा का character निभा रहे हैं, वो इनकी help करने के लिए आते हैं, और एक बात कहनी बढ़ेगी, अक्षेकुमार काफी अच्छा लग रहे हैं, शिवा के character में, जैसे उन्होंने, ओमाइगाट, वन में कृष्णा का तो काफी अच्छा म्यूजिक भी लिया गया है इस बार क्योंकि एक कॉल्ट रूम ड्रामा होने वाला है तो इस बार मेरे ख्याल से पंकज द्रिपार्टी भगवान के खिलाफ केस करेंगे क्योंकि वियामी गौतव जो है वो इस मुवी में वकील का करेक्टर निभा रहे हैं अच्छा परफॉर्म कर सकती है अगर इन्होंने कोई आधिपुरुष की तरह हरकते नहीं करी तो मुवी अच्छी हिट हो सकती है और एक इसमें प्लस पॉइंट यह है जो हंसराज रगवन सी है जो की सिर्फ शिव के गाने बनाते हैं उनको मुवी में लिया गया है तो हमे एक और अच्छा गाना शिव पर देखने हो मिल सकता है और टीजर के भी बैगराण में जो मुझिक बज़ता है काफी दमदार मुझिक लगता है काफी अच्छी वाइब देता है तो ओमाइग ओड वन की तरह अच्छा मुझिक इसमें भी मिल सकता है तो आप लोगोंने बीजर का भी रिवी देख सकते हैं मेरे चैनल पर